हलो फ्रेंड्स, वेलकम तू आए एक्जाम भी, आएम सुशिल रगडे, एक्स मैनेजर रिजर्ब बैंक आफ इंडिया और आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको पता था पहले से ही कि इस ताइप का कोई एक RBA का मंतली पब्लिकेशन होता है उसको कहते है M-C-I-R, Monetary and Credit Information Review और दूसरा डॉकुमेंट होता है RBA का बुलेटिन जो हर मंत आता है तो दो-तिन टाइप के क्वेशन है आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है आपको पहले यह पता था क्या नहीं था अगर आपको पता था तो आपने इसको पढ़ा है या नहीं पढ़ यह है अदर्वाइज 99-98% लोग तो आपको पता है प्रिलिम्स में ही फेल हो जाते है और जो लोग प्रिलिम्स क्लियर कर लेते हैं फिर यह ऐसा जो नौलेज होगा वो आपको आपके डिस्क्रिप्टिव आंसर राइटिंग में आपके MCQ में आपके इंट्रू में बहुत क अपरी स्टेज बहुत इंपॉर्टन है और फाइनली इंट्रू पे आके सारा डिसाइड हो जाता है तो उसके लिए इस लेवल का प्रिपरेशन होना चाहिए लिकिन यह सब की लिए नहीं मैं फिर से कह रहा हूँ पहले आप यह एंशूर कीजिए कि आपका प्रिलिम्स नि यह.org.in यह वेबसाइट पर आप जाओगे ठीक है वहाँ पर आप पब्लिकेशन पर यहां पर क्लिक करेंगे अधरवाइस देखो डेली के डेली ना बहुत सारा यहां पर आते रहता है तो जो लोग डेली विजिट करते हैं उनको पता होता है क्या क्या चल रहा है जैसे अ काफी सारे होते हैं इसमें यह है आपका M-C-I-R सिर्फ चार पेज का होता है एवरी मंद इसके पेज फिक्स है सिर्फ फॉर पेज़स का है तो महने में अगर आप यह चार पेज़स पढ़ने के लिए वन आर ठीक है 60 मिनट्स आपको निकाल ले है जिस देख ले रहा है बहुत हाई क्वालिटी मट्रियल है लोगों को पता ही नहीं बहुत लोगों को पता नहीं है ऐसे मट्रियल रिसोर्स इस होते है और यह और बड़ा होता है 152,200,250 के पेज़स के आसपास होता है इसमें भ पता हो आपको क्या-क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है अभी देखो यह है content अभी recent जो आया हुआ है जैसे अगर MPC हो गया है तो फिर governance statement, monetary policy statement, statement on development of and regulatory policies ऐसा जो आपको पता है regularly और यह क्या है monthly bulletin actually अगर summarize format में बोले जाए पताया जाए तो यह होता है पूरे मन्त में RBI के website पे जो कुछ भी आता है उसका सारा करक्स यहां पे आ जाता है ठीक है यह है monthly bulletin अभी देखो speeches होते है और यह speeches individually भी RBI के website पे publish होते रह है ठीक है तो यहां पे किसने है शक्तिकांत दास जी का है माइकल पातरा सरका है राजेश्वर राव सरका है उसके बाद स्वामीनातन जे सरका है स्वामीनातन जे सरका और भी है कुछ articles होते है Indian economy state of the economy बहुत important article है current statistics है recent publication तो यह बाकी यह वाला बहुत जाता होता है आपको यहां पी इतना deep नहीं देखना है कुछ-कुछ ही ऐसे important indicators है जो हमें देखने पड़ता है तो यह हो गया इसका index content का चलिए अभी आपको क्या करना है ideally जो बहुत sincere लोग है जिनको RBI में जाना ही जाना है जिनका phase 1 का तैयारी अच्छा है phase 2 में value addition करना चाते इंटरू में भी अच्छा perform करना चाते है तो वो लोग सारा पढ़ते है लेकिन अगर आपको सारा नहीं पढ़ना है तो सबसे पहले यह title देख लेना है fundamental shifts in the global economy new complexities challenges and policy actions ठीक है यह lecture कहां पे हुआ है यह नीचे यहां पे दिया होता है और उस article में या speech में उनको अगर किसे ने help किया है कभी अफिसर भी help करते है grade C है grade D है उनका भी नाम वहां पे आ जाता है ठीक है तो आपको RBI में जाने के बाद ऐसा मुका मिलेगा जर्डरली डीप यहां पे जो officers होते वो बहुत यहां पे help करते है उनका नाम भी आता है मैं अगले side में आपको बताऊंगा तो किसने यह speech लिखा है सारा का सारा पढ़ना है अगर नहीं है तो at least इतना देख लिए जैसे अभी harnessing digital technologies in central banks opportunities and challenges ठीक है तो यह इस तरीके का है कहा कहा lecture हुआ है क्या है यहां पे देखो पीछे के इसमें conclusion introduction करके access दिया नहीं तो इतना पढ़ लिजी और उसके बाद conclusion and way forward इतना तो आप पढ़ सक वो time की बाद देखो कभी भी time का issue issue को है यह नहीं किसी वो priorities है वो priorities का issue है और कोई कहेगा ना कि पूरा pack है कुछ भी time नहीं तो फिर मेरे case में मैं अगर होता तो फिर मैं मेरी जो नीन थोड़ी कम कर लेता 8 गंटी की 7 गंटी कर लेता या मेरा जो time pass है वो कम कर लेता traveling के time पे में पढ़ लेता office में बैटा हूँ कभी कही waiting में बैठा हूँ तो उस टागे में पढ़ लोगा जिसको पढ़ना है वो फिर reason opportunity ढूंडी लेगा अधरवाई जिसको नहीं पढ़ना है फिर उसके लिए तो बिल्कुल भी time लेगे चलो state of the economy यहां पे introduction दिया हुआ है ग्लोबल GDP growth नाव कास्ट नाव कास्ट है नाव कास्ट मैंने मेरे class में दो बार पढ़ाया है हमारा जो class चलता है नाव कास्ट का मतलब क्या है अगर आप में से जैसे आपने forecasting सुनागा forecasting तो नाव कास्टिंग का मतलब क्या है comment section में मुझे बताईए ठीक है नाव एन ओ डब्ल्यू सी एस्ट ठीक है एक्शुली ऐसा complete वर्ड है यह नाव कास्ट बताना है comment section में पता आएग या नहीं पता है और first time सुना है तो वह भी लिखी ठीक है आप participate कीजे तो पता चलेगा बाकी लोग क्या कर रहे है और आप क्या कर रहे है ठीक है उसके बाद spatial यानि कि यह space के बारे में है ठीक है यह special होता है special coordinates देखाऊ spatial यानि कि यह space के बारे में अलग-अलग states के बारे में distribution of inflation यान कि जब हम इंडिया की inflation के बारे में बात करते तो हमें average number बताते है लेकिन सारे state में तो inflation से हमने रहता है अलग state में अलग भी रहता है और most लिए द सारे जो coastal state है यहाँ पर आ गया उसके बाद यहां से तो अंदर जाना पड़ता है ना landlocked state में तो वहाँ पर traveling का cost बढ़के फिर वो inflation बढ़ जाता है यह general statement है कभी-कभी बहुत सारे factors होती है यह एक point है ऐसे 100 points हो सकते तो अलग-अलग state में अलग-अलग inflation होता है इंट्रो में इस टाइप के question आ सकते है रिजर मनी एन circulation currency circulation यह भी इंट्रो में question आ सकता है description में भी आ सकता है कि circulation बढ़ रहा है या कम हो रहा है आपको पता है the shape of growth compatible fiscal consolidation fiscal जो है fiscal यानि की आपका tax के बारे में revenue के बारे में expenditure के बारे में यहाँ पे introduction दिया है आपको पढ़ना है अभी देखो यह budget के बारे में भी यहाँ पे आया तो यह जो number है आपके यहाँ पे दिये है जैसे direct tax इंट्रो में आ से तब को पता होना चाए direct tax क्या है जैसे percentage अब GDP कितना है अगर बूचेंगे इंट्रो में तो अगर जिसको कुछ भी पढ़ा नहीं तो उसका number आई का नहीं अगर आपने बोलेगा आप बोला तो से 6-7% के बीच में तो भी चल जाएगा ठीक है उसमें growth कैसी हुई है indirect tax का कैसा है यह भी आ सकते कि direct tax ज्यादा है कि indirect tax ज्यादा तो direct tax यहाँ पे ज्यादा है gross tax collection कितना है 11.6, 11.7 इसमें कैसे growth देखा गया है capital expenditure आपको पता है last year हमने यह number याद रखा था यह याद रखना ही रखना है आप जब descriptive के answer लिखेंगे तो आपको लिखना पड़ेगा कि Indian government ने budget में 10 लाग करोड का provision किया हुआ है capital expenditure के लिए और इस साल का number है 11.11 याद रखने के लिए आसान है यह आपको बताना है interview में आपको MCQ में भी आ सकता है descriptive answer में भी आपको लिखना पड़ेगा और fiscal deficit का number यह 17.87 last year का इस साल का 16.85 और यह overall कितना percentage है यह number याद रखना यह किसी ना किसी exam में regulatory body के exam में phase 1, phase 2 में इसमें से कुछ ना कुछ 100% आएगा RBI नाबाड से भी phase 1, phase 2 में यह जो slide में मैंने भी बताया 100% exam में आएगा मैंने ऐसे बहुत बार बोला है और वो बहुत बार सही भी हुआ है अब ही देखो यह NCIR के में बात करता हूँ यहाँ पर क्या क्या होता है regulation के बारे में supervision के बारे में financial markets के बारे में foreign exchange, debt management, payment and settlement, publication data इसके बारे में यह होता है देखो credit risk transfer के बारे में कुछ भी आया है यहाँ पर उसके बाद payment bank के अगेंस के action ले है तो यह क्या है चार page का document तो यह भी एक summary है Bulleting जो है वो बड़े level की summary है और यह internal RBI के अंदर क्या हुआ है अलग-अलग department के क्या क्या action ले है वो है guidelines on import of the gold है working group on the state government guarantees के बारे में है finances और पंचेतिराज institution तो यह चार page का document में आपको सारा development जो है important आपको यहाँ पर पता चलेगा ठीक है अभी हमने यह fifth batch है ठीक है quant जो है वो मैं पूरा quant में पढ़ाने वाला हूँ और CP Zoshi Sir जो है वो उनके साथ Amit Sir और Tushar Sir के साथ वो ESI पढ़ाने वाले तो यह change है तो आपको मजाएगा मैं मेरा maths बहुत टाइम से मैंने पढ़ाया नहीं है अगर पूछो तो मैं originally I am a maths quant faculty तो देखते है उसके बाद यह phase phase 1 का exam होता है तो एक दिन gap लेकि क्योंकि लोग travel करते हैं बाहर भी center होता है तो एक दिन gap चोड़के दूसरे दिन से यह start होगा ठीक है तो RBI में CGM ते regional director और executive director NHP में और अभी वो आएम एमदाबाद में पढ़ाते है और उसके बाद आएम लखनों में भी वो case faculty के तोर पर पढ़ाते है तो ऐसे faculties आपको कही पर भी नहीं पढ़ाए जिनोंने exam crack भी किया है और जिनको यह सारा internal पता है किस तरीके से economy है चल र चासर के साथ आपको ESI पढ़ाएंगे ठीक है हमारा बैच अभी start होने वाला है यहाँ पर आपको call कर सकते है ठीक है आपको चहां पर join करना है वहाँ पर join किस आप free है और यह decision आपको खुद को लेते आना चाहिए हम क्या कर रहे है monthly thousand questions देंगे अभी recently हमने 90 MCQ का series start किया है ह हर वीक में आपको circular के questions मिलेंगे R.V.N.A.W.R.C.B.K. P.I.B. Government Scheme National International Reports and Indices यह thousand questions पर मन्त मिलेंगे और thousand questions हम descriptive के भी देने वाले है जहां पर आपको question मिलेगे और model answer भी वहाँ पर मिलेगा exclusive course है जिसमें आप one-on-one student हमारे faculty के साथ discuss कर सकते है आप individual plan ले सकते है आपको क्या क्या करना है personalize यहाँ पर guidance मिलेगा और यहाँ पर special whatsapp group BA QRE के लिए जहाँ पर आप अपने doubts यहाँ पर पूछ सकते है अगर आपको इसके बारे में और information चाहिए तो यहाँ पर call कर सकते है और अगर आपको study plan और उसके साथ हमने 2023 का phase 1 का पूरा paper 200 के 200 question उसके बाद ESI के 30 question उसके answer और FM के question 30 question उसके answers और जो question पूछे गयते ESI में descriptive के और finance के descriptive के वो सारा यहाँ पर दिया हुआ है वो file नीचे है वहाँ से आप download कर सकते है और इसके बारे में कुछ भी question पूछना है तो आप comment section में पूछे मैं सारे जो आपकी comment से वो सारे पढ़ता हूँ और उसका answer देने का try करता ह thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations